और उसके बाद रिकॉर्डिंग के अलावा कोई फाइल हो गई, कोई चीज़, जितनी भी इंपॉर्टेंट चीज़ें जो भी आपको चाहिए मुझसे, वो obviously everything will be uploaded on that Google Classroom, ठीक है, ताकि आपके साथ सब, सब कुछ आपके लिए ईजिली एक्सेसिबल हो। तो ये फाइल वैसे भी ईजिली अवेलेबल है। If you go to Google and just write O level physics 5054, तो आपके पास ये पीडीएफ फाइल खोलने का लिंक आ जाएगा बड़े आराम से। अब ये बहुत लंबी फाइल है, it's like 52 pages and you don't have to go through all of it. ये इसके con-, um, कंटेंट्स हैं। अब हमें क्या चीज़ देखनी है मैं आपको अभी बता देता हूँ फ़ौरन से। सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि आपका जो सिलेबस है वो ब्रॉडली कौन से सेक्शंस में डिवाइडेड है। So you can see that on the screen, 6 sections में आपका सिलेबस डिवाइडेड है। इसके अंदर <clears throat> ये वाला जो सेक्शन है ये बिल्कुल न्यू है, यहाँ मैंने स्टेरिक बनाया space physics, this is totally new. And यहाँ पे थोड़ा सा आपको प्रॉब्लम आ सकता है कि, uh, if you have an older version of a book you might not find anything regarding this chapter, ठीक है। So newer versions of the books are now available in the market, I think. हो सकता है उनकी शॉर्टेज हो या जो भी हो, but when I will teach you this chapter you will get proper notes and questions of this chapter from me, ठीक है। सो उसकी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। Uh, but one thing to keep in mind is कि स्पेस फिजिक्स के you will not be able to get past paper questions. I know कि आप लोग, uh, students and teachers rely a lot on past paper practice, right? हम बाकी सारे चैप्टर्स की तो बहुत पास्ट पेपर प्रैक्टिस करेंगे, बट स्पेस फिजिक्स के as such you can't practice like 30, 40 or 50 questions of this particular chapter. Why? Because this is just added to the syllabus. So you guys will be the first one to be giving this, uh, in your, uh, attempting this, uh, attempting questions from this topic in your exam. But, uh, good news ये कि it's not a very complicated chapter. You should be able, like, बहुत कोई मुश्किल नहीं है। अच्छा, अब ये 6 चैप्टर्स नहीं है आपके सिलेबस में, ये सिर्फ बड़े-बड़े मोटे-मोटे सेक्शंस हैं। फिजिक्स का सिलेबस ना लंबा है। अगर आप, अ, अपनी केमिस्ट्री की बुक और बायो की बुक और फिजिक्स की बुक खोल के रख लो तो आपको पता चल जाएगा कि फिजिक्स का चैप्टर सिलेबस उनसे डबल है ऑलमोस्ट, बायो से तो डबल से भी ज़्यादा है, केमिस्ट्री के मुकाबले में भी ऑलमोस्ट डबल है। तो फिजिक्स का सिलेबस लंबा है। If I were to divide physics into chapters, रफली 26 से 27 चैप्टर्स बनते हैं फिजिक्स के, ठीक है, विच इज क्वाइट अ लॉट। अगर आप बायो को देखो तो आई थिंक उसमें 12 या 13 होते हैं, आई एम नॉट रॉन्ग, मैं बायो ना पढ़ी ना पढ़ाई कभी, so I know, I don't know, but chemistry में आई नो कि इससे कम ही चैप्टर होते हैं। सो फिजिक्स का सिलेबस लंबा होता है। Hence, uh, I am starting the classes in July. तो जो बच्चे जुलाई में ज्वाइन करते हैं और बिल्कुल पक्के रेगुलर हो जाते हैं तो they would have this advantage कि हम टाइम से अच्छे तरीके से सुकून से सिलेबस को कंप्लीट कर सकें with enough past paper practice and practice of all, uh, everything else, worksheets, सब चीज़ें। फिर उसमें एटीपी भी आ जाता है, ठीक है। That, that is the reason कि जुलाई में एक बैच स्टार्ट किया जा रहा है ताकि आप सुकून से मेरे साथ पढ़ सको और हमें जल्दी जल्दी भागना ना पड़े, ठीक है। तो इसके बाद हम बात कर लेते हैं।
आपने पेपर कौन से देने हैं? तो भाई पेपर आपने पेपर 1 देना है। पेपर 1 में क्या होता है बेटा? 1 आवर का पेपर है, देख लो, इंपॉर्टेंट चीज़ें जो हैं वो इसमें से नोट डाउन कर लोगे। 1 आवर का पेपर है, 40 मार्क्स होता है, बेसिकली इसमें एमसीक्यूज होते हैं, 40 एमसीक्यूज होते हैं and this makes up 30% of your total grade. उसके बाद आपने पेपर 2 भी देना है, this is also necessary, you can't skip this paper. Paper through, paper 2 में अब आप किस चीज़ से डील करेंगे इसको भी देख लेते हैं। पेपर 2 1 आवर 45 मिनट्स का, इट इज 80 मार्क्स। ये अभी भी चेंज हुआ है। Previously it use to be, पहले ये क्या होता था, इसका जो ओल्ड फॉर्मेट है वो मैं आपको बता देता हूँ, because you will be doing past papers, तो आपको पता होना चाहिए कि भाई क्या चेंजेस है ना। पहले ये होता था 75 मार्क्स का प्रीवियसली, और इसके अंदर सेक्शन ए और सेक्शन बी हुआ करता था। सेक्शन ए पूरा पूरा करना होता था आपको, और सेक्शन बी के अंदर 3 में से 2 क्वेश्चंस करने होते थे, समझ रहे हो? ऐसा होता था, 75 मार्क्स का होता था पेपर, उसमें से 45 मार्क्स जो है वो सेक्शन ए के होते थे, ये सेक्शन पूरा करना होता था। सेक्शन बी में 3 क्वेश्चंस होते थे, 15, 15 और 15 मार्क्स के, जिसमें से आपने से 2 अटेम्प्ट करने होते थे, तो 30 मार्क का बन गया सेक्शन बी। तो उसमें से 45 प्लस 30 कितना हो गया, 75 मार्क का बनता था। This was the old format, right? Now this is no longer the case. You have 80 mark paper, there is no choice, it's just gonna be straightforward 80 mark paper and you have to attempt everything. I hope ये बात क्लियर है। ये ज़रूरी इसलिए समझना क्योंकि जब आप पास पेपर खोलोगे और आपको नज़र आएगा कि ये ऐसे क्यों हुआ और ये क्यों लिखा हुआ है, तो आप मुझसे दोबारा दोबारा ना पूछो, आपको अभी ही समझ में आ जाए बात। ये पहली क्लासों में इसीलिए बता दी जाती है बात। क्लियर हो गया? If there is anything that you want to ask, go ahead and ask me. मैं अपने पास चैट भी खोल लेता हूँ। If you don't want to let's say open your mic और anything and you just want to ask in the chat, तो आप चैट में भी पूछ सकते हो। ठीक है, खैर
Sir, clear.
क्लियर है। उसके बाद इसमें क्या है, थ्योरी क्वेश्चन है सिंपल, लाइक इसमें कोई एज सच कॉम्प्लिकेशन नहीं, थ्योरी क्वेश्चन है बस और, और कुछ भी नहीं है। अब तीसरा पेपर आपका कौन सा है, पेपर 3 लिखा हुआ है प्रैक्टिकल टेस्ट। पाकिस्तान में as far as I know no students attempt this paper. सारे के सारे बच्चे जो हैं वो पेपर 4 देते हैं। जो इसका ऑल्टरनेटिव है लिखा हुआ है ऑल्टरनेटिव टू प्रैक्टिकल। ठीक है, अब ऑल्टरनेटिव टू प्रैक्टिकल में क्या होता है, 1 आवर का पेपर होता है, 40 मार्क्स का कर दिया ये। It use to be, it use to be 30 marks.
And the questions are based on experiments. What does that mean? It means that you don't have to perform a practical. You will not do this paper on, uh, in the lab. You will do it just like a normal written exam. But the difference is कि questions theory के बारे में नहीं होंगे, practical skills के ऊपर questions base कर रहे होंगे, which means कि इसके लिए आपको as such बहुत पढ़ना नहीं है। You don't need prior knowledge, आपको चीजें रट के और याद करके नहीं जानी इस पेपर के लिए, but you need to have knowledge of practical skills, how experiments are performed and what are the important things that you need to take care of while performing experiments. तो यूजुअली होता ये है कि मैंने भी जैसे अपने स्टूडेंट्स को ऐसे ही करवाया था लास्ट ईयर कि टाइम की शॉर्टेज की वजह से कोविड और ये वो सब चीज़ें, तो पहले तो नॉर्मल सिलेबस सारा कंप्लीट करवाया जिसमें पेपर 1 और पेपर 2 की तैयारी हो गई, और पेपर 4 की मैंने लिटरली लाइक 4 से 5 क्लास में उनको सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें बता दी थी, and then they did their own past paper practice और सबका पेपर अच्छा हो गया था। बट थोड़ा सा ये कि अच्छ-, ये अच्छा तरीका नहीं है पढ़ने का। I, I will be honest, it's not like the best way to do it. The best way to do it is कि if you are in a school, तो ideally they should take you to the lab at least once a week, and you should be performing some experiment, learning about practical methods from over there, and then you apply those same concepts to the ATP paper. ठीक है, अब ऑनलाइन में मैं आपको फिर भी एटीपी के बारे में पढ़ाता रहूंगा, बीच-बीच में कुछ ना कुछ वर्कशीट्स होती रहेंगी एटीपी के बीच में, जिससे समझ में आता रहेगा कि एटीपी किस बारे में, इसकी बेसिक्स भी बताऊंगा, इससे रिलेटेड मैंने गाइड भी बनाई हुई है, वो भी आपसे पूरी शेयर हो जाएगी, और इससे रिलेटेड शायद मेरे पास कुछ रिकॉर्डेड क्लासेस भी पड़ी हुई हो लास्ट ईयर की, वो भी आपको मिल जाएंगी, but I will give you classes on ATP as well, um, mostly towards the second term. ठीक है, बट हो सकता है फर्स्ट टर्म अभी हम इससे डील करें, ऐसी बात नहीं है कि इसको बिल्कुल ही हम इग्नोर करेंगे। It's an important paper, it's 20% of your overall grade, so obviously it is important. ठीक है, but generally I would say कि it's not a very hard paper, थोड़ा सा आप अगर अपना दिमाग लगा के करो तो हो जाता है, अच्छा पेपर हो जाता है। ठीक है, अच्छा जी, नाउ ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें थी जो डिस्कस हो गई। अब जो इंपॉर्टेंट बात आपसे डिस्कस करनी है वो है आपका सिलेबस। अब सिलेबस जो था वो ऊपर लिखा हुआ था, सिर्फ मोटे-मोटे सेक्शंस के नाम लिखे हुए थे। अब जैसे पहला सेक्शन था उसका नाम है मोशन, फोर्सेस एंड एनर्जी। इसके अंदर जो पहला चैप्टर है वो Physical quantities and measurements techniques है। ये बहुत आसान चैप्टर है, इसको आज हम थोड़ा सा पढ़ेंगे अभी 10 मिनट बाद। मोशन का जो चैप्टर है, बुक के अंदर आपका शायद इस चैप्टर का नाम लिखा हुआ हो काइनेमेटिक्स। एक मिनट बेटा देना मुझे, इस चैप्टर का क्या नाम लिखा हुआ होगा? मोस्ट प्रॉब्ली लिखा हुआ होगा काइनेमेटिक्स अगर आपके पास बुक है तो उसमें मोस्ट प्रॉब्ली ये नाम लिखा होगा। इसमें आपने ईयर नाइन या ईयर टेन से क्लास नाइन या क्लास टेन में इसके बारे में पढ़ा होगा पहले, ठीक है? आ, कौन था प्राइवेट? प्राइवेट कौन सा था आप दोनों में से? Zoya, you were the private student, right?
Yes, sir.
तो जोया, आपने पहले school last year were you going to school?
Uh, no, sir. I've left school since I started ninth grade.
तो आपने ओ लेवल फिजिक्स अभी तक खुद से कितनी कवर की है?
Uh, nothing, sir.
बिल्कुल भी नहीं कवर की। हम्म।
No.
और फातिमा, आप मुझे बताओ आपने कितनी कवर की है स्कूल में? Do you remember the last chapter that you did in school?
Electromagnetics था।
Electromagnet, electromagnetic spectrum की बात कर रही हो जिसमें इंफ्रारेड और विजिबल लाइट और यूवी सही है।
यस यस।
तो you have basically covered about 50 to 60% of the syllabus in school. और हसीब, आपका क्या सीन है?
अस्सलाम सर मैं इलेक्ट्रिसिटी स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी तक कर लिया सर स्कूल में।
हम्म, आपका स्कूल था इब्न सीना, राइट?
जी जी।
You are also from Lahore, Fatima is also from Lahore.
ji.
अच्छा ठीक है। तो अब इसका मतलब कि आपने थोड़ा सा और कवर किया हुआ है, थोड़ा सा एक दो चैप्टर ज़्यादा पढ़े हुए आगे उससे, तो आपका भी तकरीबन सिक्सटी परसेंट से थोड़ा सा ज़्यादा सिलेबस कवर हुआ हुआ है। लेकिन हमारा जो तल-, चलने का तरीका होगा मैं बता देता हूँ, बिकॉज देखो एक स्टूडेंट हमारे पास बिल्कुल ऐसा भी है जिसने कुछ भी कवर नहीं किया हुआ। So my way of going through the whole syllabus इसके हम पूरा सिलेबस एक ऑर्डर में कंप्लीट करेंगे, ठीक है। मैं कभी कभार अगर मेरे पास सारे स्कूल वाले स्टूडेंट्स हों फॉर एग्जांपल, तो then I usually start with waves and electricity and then like end तक कंप्लीट करता हूँ, फिर जो शुरू के स्टार्टिंग वाले चैप्टर हैं फिर मैं उनको वहाँ से स्टार्ट करता हूँ। But this is not what I am going to do here in this class. हम जुलाई से स्टार्ट कर रहे हैं, we should have ample time. If we do proper classes in July तो हमारा जुलाई अगर वेस्ट नहीं होता और हम उसको सही से यूटिलाइज करते हैं अपार्ट फ्रॉम ईद हॉलीडेज, तो हम इंशाल्लाह अच्छे टाइम में सिलेबस एक ही पूरे ऑर्डर में कंप्लीट कर लेंगे। तो जो चैप्टर आपने पढ़े हुए भी हैं, आपको अच्छे भी आते हैं किसी को, तो उसके लिए वो रिविजन है, और जिसने फर्स्ट टाइम पढ़ने हैं वो फर्स्ट टाइम पढ़ेगा, प्रॉपर अपने नोट्स बनाएगा, मेरे से भी नोट्स लेगा, प्रॉपर पास पेपर प्रैक्टिस करेगा, ठीक है, और मुझे अपना काम सेंड करेगा, मुझसे क्वेश्चन आंसर्स करेगा। उस तरह जो है वो हमारी क्लासेस फिर आगे चलेंगी। अच्छा, अब आ जाते हैं मोशन का चैप्टर हो गया, इसमें आपके पास स्पीड, वेलोसिटी, एक्सेलरेशन, इन चीज़ों से आप डील करेंगे, distance time graph, speed time graph, mass and weight and density. ये दो चैप्टर मैंने सेपरेटली मेंशन किए हैं, but I would consider them just one chapter. Will do this together. Forces, forces का जो चैप्टर है पूरा, इसको उन्होंने बहुत सारे हिस्से में ब्रेक डाउन किया हुआ है, लेकिन इसमें basically this is one small sub topic.
ये पीछे उसी में इंक्लूडेड है, ये अलग से एक टॉपिक है, ये फिर ऊपर जो बैलेंस और अनबैलेंस फोर्सेस है उसके साथ ही एक टॉपिक है। This is something that you can just do it in 10 minutes, बहुत टफ नहीं है। फिर ये एक अलग से ये पूरा टॉपिक बनता है, ठीक है, ये एक अलग से पूरा टॉपिक बनेगा, ये न्यूली एडेड टॉपिक है। क्या है ये? ये न्यूली एडेड टॉपिक है। So if you have an older book और something you might not find it in any book, but अगर आप कोई न्यू बुक खरीद ली आपने अप टू डेट वाली तो उसमें ये आपको चैप्टर मिल जाएगा। ये न्यूली एडेड है मोमेंटम का, ठीक है। वर्क एनर्जी पावर आसान सा चैप्टर है, ये पूरा यहाँ पे आके कंप्लीट होता है, ठीक है। ये बल्कि ये यहाँ तक आता है, पूरा लंबा सा चैप्टर, इसके अंदर लिखा हुआ बहुत कुछ है but it's not that long, like लिखने में बहुत सारी चीजें हैं बट, uh, इतना कोई प्रॉब्लम नहीं है, आराम से ये हो जाएगा complete. It's not like a huge chapter. Pressure separately neatly अलग से लिखा हुआ है, आराम से हो जाएगा। फिर उसके बाद आपके पास आया था थर्मल फिजिक्स का पूरा सेक्शन, जिसमें चार बेसिकली चैप्टर बनते हैं। एक ये बनता है, अब ये दो चैप्टर थे जिसको पहले चार बनते थे, अब इन्होंने इसको कंबाइन कर दिया तो ये दूसरा चैप्टर हो गया। कुछ चेंजेस भी हुई हैं ना सिलेबस में, रिसेंटली काफ़ी चेंजेस हुई हैं। सो कुछ बुक्स हैं उनमें कुछ चीज़ें नहीं होंगी, तो notes will be important, but I would say still कि यूज एटलीस्ट वन बुक, ठीक है। और मैं उनके नए वाले जो ऑथर्स हैं वो आपके साथ अभी शेयर करूंगा, ठीक है। मैं अभी आपके साथ नए ऑथर्स और बुक्स के नाम वगैरह शेयर करता हूँ, ठीक है। और उसके बाद ये तीसरा चैप्टर बन गया। उसके बाद वेव के सेक्शन में आपके पास चार चैप्टर बनते हैं। वन, ये कंटिन्यूड है, टू लाइट का चैप्टर, ये लाइट कंटिन्यूड है, थ्री यहाँ तक आप कह रही हो आपने किया है फातिमा, और फोर प्रॉब्ली साउंड भी आपने कर लिया होगा, I am not, if I am not wrong तो उन्होंने उस ऑर्डर में पढ़ाया होगा और ये कर लिया होगा आपने कंप्लीट। और स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी जो है ना वो बहुत ही छोटा सा चैप्टर अब उन्होंने इसको कर दिया, बस उसके अंदर चीज़ें बहुत सारी पहले इसके मुकाबले में निकाल दी हैं, ठीक है। इट्स नॉट दैट हार्ड, अब उसमें बहुत सिंपल सिंपल चीज़ें हैं, कॉम्प्लिकेटेड चीज़ें वो निकाल दी हैं। उसके बाद मैग्नेटिज्म और इलेक्ट्रो मैग्नेटिज्म और मैग्नेटिक फील्ड्स का एक छोटा सा टॉपिक है, एक, फिर इसको एक चैप्टर डील करेंगे दो, फिर ये एक अलग से पूरा चैप्टर बनता है करंट इलेक्ट्रिसिटी का तीन, पीछे से कंटिन्यूड, ठीक है, ये कंटिन्यूड, ये लंबा चैप्टर है। लेकिन उसके बाद फिर डीसी सर्किट्स का हमारे पास चैप्टर बनता है, जिसके अंदर हमने इसको मैं कहता हूँ डीसी सर्किट्स, बुक्स में भी ज़्यादातर ये डीसी सर्किट्स के नाम से होगा। इसके अंदर हमने से-, अ, सर्किट रिलेटेड सारी प्रॉब्लम सॉल्विंग बेसिकली सीखनी है, और क्या क्वांटिटीज होती हैं इंपॉर्टेंट, वोल्टेज क्या होता है, करंट क्या होता है, रेजिस्टेंस क्या होता है, सीरीज और पैरेलल में कैसे लगाते हैं चीज़ों को। कुछ चीज़ें आपने शायद साइंस में पहले पढ़ी हुई हो, but most of the stuff that you will study here will be new for you. Practical electricity में घर के अंदर जो डोमेस्टिक यूज ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है उसके बारे में ज़्यादातर चीज़ें हैं, ठीक है।
और electromagnetic effects, now this is where it starts to get really interesting. हम मोटर्स के बारे में पढ़ेंगे यहाँ पे, और जनरेटर्स के बारे में पढ़ेंगे, और ट्रांसफार्मर्स के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग और अच्छा चैप्टर है। आ, इसके बाद आ जाता है हमारे पास न्यूक्लियर फिजिक्स। इसमें हम रेडियो एक्टिविटी के बारे में पढ़ेंगे, अल्फा बीटा गैमा पार्टिकल्स के बारे में, और न्यूक्लियर, अ, रिएक्शन से एनर्जी कैसे बनाई जाती है उसके बारे में पढ़ेंगे, मोस्ट ऑफ दैट, ठीक है। और एटम के स्ट्रक्चर के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है, रेडियो एक्टिविटी के बारे में, रेडियो एक्टिविटी के एप्लीकेशंस के बारे में, उसके डेंजर्स के बारे में, ये सारी चीज़ें, उसकी कुछ कैलकुलेशंस भी हैं, उससे रिलेटेड सेफ्टी के बारे में पढ़ेंगे। और फिर ये पूरा जो है वो न्यू चैप्टर जो ऐड हुआ है स्पेस फिजिक्स का, बल्कि पूरा सेक्शन ऐड हुआ है। उसके अंदर एक तो बड़ा ही आसान सा चैप्टर है earth and the solar system. इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें आपके लिए नई नहीं होंगी, पुरानी होंगी, बच्चों वाली। जैसे ये फॉर्मूला आपके सामने लिखा हुआ है, कैन यू रिकॉग्नाइज कि इस फॉर्मूला में क्या हो रहा है? It's so simple, it's is two pi r upon T. Two pi r क्या है? एक चीज सर्कल में ऑर्बिट कर रही है अर्थ को, मून जो है वो अर्थ को ऑर्बिट कर रहा है सर्कल में, तो उसका जो सर्कल में डिस्टेंस बनता है वो टू पाई आर होता है, ये डिस्टेंस है, और नीचे टी जो है वो उसका पीरियड ऑफ द ऑर्बिट है कि मतलब कितनी देर में वो एक सर्कल कंप्लीट करता है, तो वो आपका टाइम है। तो डिस्टेंस अपॉन टाइम से यहाँ पे आप स्पीड निकाल लो। अब उसके लिए आपने two pi r upon T लिख लिया, राइट, डिस्टेंस की जगह टू पाई आर लिख लिया। So it's not that, uh, complicated, right. बड़ा आसान सा चैप्टर है। सोलर सिस्टम के बारे में आपने बहुत सारी चीज़ें पहले साइंस में पढ़ी हुई हैं, और बहुत सारी चीज़ें ऐसी होंगी जो आपकी नॉलेज में पहले से होंगी। It's not a very hard chapter. Uh, ये फिर आपके पास चीज़ें यहाँ पे नई नहीं आएंगी, और ये मज़ेदार चैप्टर होगा, ये इंटरेस्टिंग पूरा चैप्टर जो है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा। इसके अंदर हम बेसिकली स्टार के बारे में पढ़ेंगे, सन के बारे में स्पेसिफिकली, फिर then we are gonna talk about stars and galaxies and then, uh, what happens in the life cycle of a star, कि स्टार फॉर्म कैसे होता है, स्टार की डिफरेंट स्टेजेस ऑफ लाइफ क्या है, और वो स्टार जो है फिर उसकी लाइफ एंड कैसे होती है, और वो जो एंड होता है उसको हम सुपरनोवा कहते हैं। स्टार की जो लाइफ साइकिल का आखिरी पार्ट होता है जिसमें वो एक एक्सप्लोजन के साथ जो है वो बेसिकली स्टार एंड हो जाता है, और उससे फिर उसके जो फ्रेगमेंट्स होते हैं उससे न्यू प्लैनेट्स और न्यू स्टार्स फॉर्म होते हैं। एनीवेज, फिर यूनिवर्स के बारे में ओवरऑल एक बात है कि आपने शायद एक टर्म सुना हो बिग बैंग थ्योरी, इसको समझेंगे, और आपने शायद एक और, अ, वो टर्म सुना हो कॉस्मिक माइक्रोवेव बैकग्राउंड रेडिएशन, इसके बारे में भी हम थोड़ा सा पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं। ये हो गया आपका सारा का सारा सिलेबस का आउटलुक कि कैसा सिलेबस है। आई एम टेलिंग यू कि इट्स लॉन्गर देन मोस्ट, आपके बायो और केमिस्ट्री से तो लंबा ही सिलेबस है, तो it would be much better कि हम जुलाई में प्रॉपर स्टार्टेड ही क्लासेस स्टार्ट कर लें।
अच्छा, पेपर के बारे में दोबारा से इंफॉर्मेशन दी हुई है, I don't know दोबारा से क्यों दी हुई है, सेम वही बातें जो हम डिस्कस कर चुके हैं वो सारी यहाँ पे लिखी हुई हैं, ठीक है। वी हैव ऑलरेडी डिस्कस कि कौन सा पेपर कितने मार्क्स का होता है, आपने कौन कौन से पेपर देने हैं, ये वाला, ये वाला और ये वाला देना है, ये वाला नहीं देना, इनका क्या फॉर्मेट है और इसमें आपने, आ, किन चीज़ों को आपको असेस किया जाएगा। थ्योरी के आपके दो पेपर ये हैं और ये वाला आपका प्रैक्टिकल पेपर है, ठीक है बेटा। नाउ देन अब आ जाते हैं यह बात, क्या दैट्स अबाउट इट। ये हमारी जनरल बातें सारी हो गई कवर, ठीक है। अब इसमें जो कुछ इंपॉर्टेंट होगा ऑब्वियसली मैं आपको साथ साथ बताता जाऊंगा जब हम पढ़ते रहेंगे, but this was it, right. ये हमारी सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे कंप्लीट हो गई। अब ज़रा हम बात करते हैं थोड़ी सी पढ़ाई के बारे में कि हमने पढ़ना क्या है आज। आ जाओ थोड़ा सा देख लेते हैं, थोड़ा सा पढ़ भी लेते हैं। So let's open some notes. Physical quantities का जो है वो हम चैप्टर कवर करने की कोशिश करते हैं, राइट। पहला chapter, physical quantities, units and measurement. Can everyone see the first page on their screen? Everything is clear? सब लिखा हुआ नजर आ रहा है?
Yes.
ठीक है बेटा, चलो अब जरा अटेंटिव हो जाना और अब थोड़ा सा अपने दिमाग खोल लेना। अब हम जरा स्टडी मोड में आ जाते हैं, ठीक है जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लो। पहली क्लास है, पहला चैप्टर है, तो हम स्टार्ट करते हैं, ठीक है भाई। ये आपके चैप्टर के बेसिक पॉइंट्स लिखे हुए हैं जो हमने कवर करने हैं। These are obviously just taking, I just taken a screenshot from your O level syllabus. जो अभी अभी आपको फाइल दिखा रहा था वहीं से स्क्रीनशॉट लिया कि क्या क्या आपको पता होना चाहिए, चैप्टर के मेन पॉइंट्स क्या हैं। हम डायरेक्टली अपने चैप्टर की तरफ जाते हैं, ठीक है। देखो बेटा बात सुनो, मैंने यहाँ पे एक चीज लिखी हुई है 24N। कैन समवन रिकॉग्नाइज कि ये कौन सी क्वांटिटी है? I have written an example of a physical quantity and someone needs to recognize and tell me कि सर ये कौन सी क्वांटिटी है, what is this suppose to be? 24N क्या है भाई? क्योंकि 24 के आगे मैं ऐसे भी तो लिख सकता था, like if I were to give you some examples, suppose कर लो मैं 24M भी तो लिख सकता था, मैं 24 kg भी तो लिख सकता था, या मैं 24 डिग्री सेल्सियस भी तो लिख सकता था। So then what is 24N? और अगर ये 24 kg होता तो ये क्या होता, 24M होता या मीटर्स होता तो ये क्या होता, 24 डिग्री सेल्सियस होता तो ये क्या होता? क्या बात समझ रहे हैं हम यहाँ पे? किसी को रिकॉग्नाइज
24 force Newton.
24 N, 24 newton basically is a force. तो डिफरेंट क्वांटिटीज आप पढ़ेंगे फिजिक्स के अंदर, आप क्या कर रहे हो तो सारी मेजरमेंट की साइंस है ना फिजिक्स। आप चीजें मेजर कर रहे हो तो डिफरेंट क्वांटिटीज को मेजर कर रहे हो तो, और उन क्वांटिटीज की मेजरमेंट्स और उन क्वांटिटीज की कैलकुलेशन ही है जिससे हम डील करेंगे throughout the whole syllabus. So the first important thing to recognise in physics is कि किसी भी क्वांटिटी के अंदर दो इंपॉर्टेंट पार्ट होते हैं उसके। Every quantity will consist of two parts. Number 1, उसका साइज या magnitude, how large is that quantity, और वो कहाँ लिखा हुआ है, वो ये लिखा हुआ है। This 24 here is the size of that quantity, right? अब उसके बाद दूसरी बात क्या आ जाती है, उसके आगे दूसरी चीज क्या लिखी हुई है बेटा, दूसरी चीज लिखी हुई है उसका यूनिट। अब यूनिट जो है वो आपको बता रहा है कि वो कौन सी क्वांटिटी है। पता कैसे चलेगा कि ये फोर्स लिखी हुई थी, तभी पता चलेगा ना जब उसका स्पेसिफिक यूनिट वहां पे लिखा हुआ होगा। अब मैं 24 के आगे डिग्री सेल्सियस लिख दूं तो most of you will recognise कि ये क्या है, ये टेम्परेचर हो जाता। अगर 24 मीटर्स लिखा हुआ तो ये प्रोबेबली किसी चीज की लेंथ है या हाइट हो सकती है, या it could be distance, right, stuff like that. 24 KG है तो ये एक ही चीज हो सकती है, ये मास हो सकता है, राइट। सो आई होप कि ये चीज क्लियर हो रही है कि कोई भी क्वांटिटी जब मेंशन करनी है आपने तो उसके अंदर दो चीजें होंगी, एक नंबर लिखा जाएगा जो उसका क्वांटिटी का साइज या मैग्नीट्यूड है, और उसका यूनिट लिखा जाएगा जो कि बताएगा एक्चुअली कि ये कौन सी क्वांटिटी है। Is that clear? दोनों के बात क्लियर हो गई? जोया आपको क्लियर है ये चीज? जोया मैं आपसे बार बार इसलिए पूछूंगा क्लियर क्योंकि you have not studied any of the chapters, तो इसलिए थोड़ा सा मुझे, मैं आपसे, हाँ ठीक है, चलो एक यहाँ पे थम्स अप का ऑप्शन होता है जूम के अंदर, आई थिंक रिएक्शंस में अगर आप देखो तो अगर आप वो मुझे दे दोगी ना, जब भी इसको बार बार हटा देना, क्लियर कर लेना, और जब भी वो दे दोगी that would mean कि हाँ यार क्लियर हो गया, चलो मुझे पता चल जाएगा, आगे जा सकता हूँ मैं।
Yes, sir, clear.
बिकॉज फिजिकल क्लासेस में तो ये होता है ना, बच्चों की शक्ल से ही पता चल जाता है उन्हें समझ में आया या नहीं समझ में आया। यहाँ पे तो मैं आपकी शक्लें नहीं देख सकता, सो इसलिए I will ask again and again कि भाई क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है। ये सवाल आप सवाल में जो है वो क्लास में हज़ार दफ़ा सुनोगे, तो आपने बस मुझे बता देना एक दफ़ा कि क्लियर है। Let's move forward. Every physical quantity consists of a size and a magnitude, already covered. Now there are two types of physical quantities. कुछ क्वांटिटीज ऐसी होती हैं जिनको हम कहते हैं स्केलर्स और कुछ होती हैं जिनको हम कहते हैं वेक्टर्स। स्केलर क्वांटिटी कैसी क्वांटिटी होती है? ये वो क्वांटिटी है बेटा जिसका मैग्नीट्यूड तो है, मैग्नीट्यूड तो हर क्वांटिटी का होता है, लेकिन उसकी कोई डायरेक्शन नहीं होती। ऐसी क्वांटिटी जिसका कोई डायरेक्शन नहीं है। एग्जाम्पल टाइम, टाइम की कोई डायरेक्शन है?
कोई डायरेक्शन नहीं है। टेम्परेचर की एग्जांपल देता हूँ, यहाँ लिखी भी नहीं है बट वैसे ही डिस्कस कर लेते हैं। टेम्परेचर, क्या टेम्परेचर की कोई डायरेक्शन होती है? Up down left right north south east west नहीं होती ना। तो मास, आपका केजी में जो मास है, आपसे पूछो भाई आपका मास कितना है, बोलूँगा यार एटी के जी। अब मैं एटी के जी अपवर्ड्स या एटी के जी नॉर्थ या एटी के जी वेस्ट ऐसा तो नहीं बताऊँगा ना, तो इसलिए इसकी कोई डायरेक्शन नहीं होती। तो ये एग्जाम्पल्स आपको रटी हुई होनी चाहिए, ये आपको याद होनी चाहिए, should be on your finger tips. ये वाली जो है ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यू शुड नो कि डिस्टेंस, लेंथ, टाइम, मास और स्पीड, ये are, they are all scalar quantities. Obviously this is not a comprehensive list, इसमें और भी एग्जाम्पल्स डाली जा सकती हैं, बट आपके सिलेबस के मुताबिक आपको ये वाली पता होनी चाहिए। I hope that is clear. Vectors क्या होते हैं? वेक्टर्स आर दो क्वांटिटीज जिसका मैग्नीट्यूड तो होता है just like scalars, but they also have a direction. इनके अंदर दोनों चीजें होती हैं। तो इन दोनों में मेन डिफरेंस क्या हुआ? डिफरेंस तो फिर यही है कि इसकी डायरेक्शन नहीं होती और इसकी डायरेक्शन होती है। इसमें डायरेक्शन नहीं होती, इसमें डायरेक्शन होती है। मैग्नीट्यूड सबका होता है, साइज तो हर क्वांटिटी का होगा। अब ऐसी कौन सी एग्जांपल्स हैं जो वेक्टर्स में आती हैं? एक डिस्प्लेसमेंट है, एक वेलोसिटी, एक एक्सेलरेशन है, फोर्स है। ये तो आपको ऑफ द बैट याद होनी चाहिए। बट ऑब्वियसली अब मैं आपको एक एक क्वांटिटी का भी है मीनिंग नहीं बताऊँगा। क्यों नहीं बताऊँगा मीनिंग? क्योंकि ये सारे सब्सिक्वेंट चैप्टर्स में क्वांटिटीज आएँगी और हमने इनको वैसे ही डिटेल में एक एक करके समझना है। जैसे मोस्ट ऑफ दीज क्वांटिटीज, ये जितनी भी क्वांटिटीज बेसिकली वैसे यहाँ लिखी हुई है, पहले दो चैप्टर के अंदर ही कवर हो जाएँगी, ठीक है। फिर कुछ चीज़ें आगे आती हैं और जैसे एनर्जी हो गई, अब आपसे नहीं पूछेंगे ओ लेवल में, बट आपको पता होना चाहिए कि एनर्जी स्केलर है। वर्क, पावर, ये भी क्वांटिटीज हैं जो कि स्केलर हैं, वेक्टर नहीं है। मोमेंट एक क्वांटिटी है जो कि आगे जाके आप पढ़ोगे, ये एक वेक्टर क्वांटिटी है। अभी आगे जाके आप एक और चीज़ पढ़ोगे मेरे साथ, आपने सिलेबस में एक चैप्टर का नाम देखा था मोमेंटम। मोमेंटम एक ऐसी क्वांटिटी है जो कि वेक्टर है, स्केलर नहीं है। अ, इसी तरह प्रेशर की बात कर लो, प्रेशर आप पढ़ोगे आगे जाके, पूरा चैप्टर है इस क्वांटिटी के ऊपर। प्रेशर एक स्केलर क्वांटिटी, उसकी कोई डायरेक्शन नहीं होती, ठीक है। बट ये मैं वो एग्जांपल्स दे रहा हूँ जो आपके सिलेबस के अंदर आपसे पूछते नहीं है explicitly, but still it's good to know that. मतलब आप सारी क्वांटिटीज पढ़ रहे हो तो आपको एटलीस्ट इनके बारे में ये तो पता होना चाहिए कि स्केलर है या वेक्टर है। तो जैसे जैसे हम जो क्वांटिटी पढ़ते जाएँगे मैं आपको उसके साथ हमेशा बताता रहूँगा कि यार ये स्केलर है और ये वेक्टर है। And by the end of your.
First seven और eight chapters you will have a huge list जिसमें एक कॉलम में आपके पास स्केलर्स लिखे हुए होंगे और एक कॉलम में वेक्टर्स लिखे हुए होंगे। तो जब भी कोई नई क्वांटिटी पढ़ोगे और मैं बताऊँगा यार स्केलर है वेक्टर है तो अपने पास लिख लेना, ठीक है? और आपको पता चलता जाएगा इस तरह। वैसे जो याद रखनी है, जो एग्ज़ाम में आपसे पूछेंगे, वो ये वाली है, वो आपको पता होनी चाहिए, ठीक है? तो ये तो अभी वैसे ही याद कर लो, लेकिन इनकी मीनिंग क्या है, क्या क्वांटिटीज हैं, how do we understand कि डिस्प्लेसमेंट और डिस्टेंस में क्या फ़र्क है, या वेलोसिटी और स्पीड में क्या फ़र्क है, इसको हम आगे जाके देखेंगे। स्केलर्स, स्केलर्स की अगर एडिशन करनी है, दो स्केलर है मेरे पास, जैसे एक एप्पल्स का मास है फाइव के जी और ऑरेंजेस का मास है फाइव के जी, तो उनको ऐड करना है, फाइव के जी का मास और सेवन के जी का मास। <coughs> अच्छा, पहली बात तो ये कि मैं दो स्केलर्स को तो ऐड कर रहा हूँ, लेकिन दो अलग-अलग स्केलर्स तो फिर भी नहीं ऐड हो सकते ना। मतलब एक सिंपल सी एग्जांपल देता हूँ, मैं बोलता हूँ यार आ, मेरे पास जो है वो फाइव के जी का मास है और थर्टी मीटर्स की लेंथ है, इनको ऐड कर दो। Does it make any sense at all? कोई कोई तुक नहीं बनती ना इस बात की कि आप मास को किसी और क्वांटिटी में ऐड कर रहे हो, लेंथ में ऐड कर रहे हो, डजेंट मेक सेंस। मास को मास के साथ ही ऐड या सब्ट्रैक्ट किया जाता है। It's not making any sense कि मैं करंट को वोल्टेज के साथ ऐड कर दूँ या एनर्जी को प्रेशर के साथ ऐड कर दूँ, ऐसा तो नहीं होता, राइट? इसी तरह जैसे मैं पैसों को नंबर ऑफ एप्पल्स के साथ तो ऐड नहीं कर सकता, पैसों को पैसों में ऐड या सब्ट्रैक्ट किया जाता है। मैं ये तो नहीं बोल सकता कि मेरे पास हंड्रेड रुपीज हैं और पांच एप्पल्स हैं, does not make sense. One hundred and five, that number is meaningless. तो पहली बात तो ये हो गई कि इसकी तो कोई लॉजिक ही नहीं है, इसको तो भूल जाओ। लेकिन अगर आप कोई दो स्केलर्स आपने ऐड करने हैं, like if you have two scalar quantities जो कि दोनों के सेम है, जैसे मास हो गया यहाँ पे फाइव के जी के एप्पल्स हैं और सेवन के जी के ऑरेंजेस हैं, इनको ऐड करना तो कैसे करेंगे ऐड? सिंपल अर्थमेटिक एडिशन जो कि आप बचपन से पढ़ते आ रहे हो, five plus seven is twelve, इसमें तो कोई नई बात नहीं है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है, तो इस पर हम टाइम भी ज़्यादा वेस्ट नहीं करेंगे, हम आगे चलते हैं। असल कहानी तो ये आपने सीखनी है भाई कि वेक्टर्स को कैसे ऐड करते हैं। सीखना तो ये है कि वेक्टर्स को कैसे ऐड करते हैं। Vectors can not always be added like this. मैंने ऑलवेज का वर्ड यूज किया है क्योंकि sometimes they can be added like this, but most of the time you will not be just doing this कि बस फाइव प्लस सेवन किया और एडिशन कर दिया और आंसर आ गया। बिकॉज आपको वेक्टर्स के लिए उनकी डायरेक्शन का ध्यान रखना पड़ता है कि वो सेम डायरेक्शन में है या ऑपोजिट डायरेक्शन में है या वो परपेंडिकुलर डायरेक्शन में है। इसलिए वेक्टर्स के साथ आपको ख्याल रखना पड़ेगा कि उनको कैसे ऐड किया जाए, ठीक है। तो उसके लिए उनकी डायरेक्शन को देखना पड़ता है। और जब आप वो वेक्टर्स को ऐड करते हो, चाहे दो वेक्टर्स को ऐड करो या तीन वेक्टर्स को ऐड करो, उनका जो रिजल्ट आता है उसे कहा जाता है रिजल्टेंट वेक्टर। क्या कहा जाता है? रिजल्टेंट वेक्टर्स। तो जब मैं कहता हूँ वेक्टर्स का रिजल्टेंट निकालो तो मैं क्या कह रहा हूँ? वेक्टर्स को ऐड कर दो। या जब मैं कह रहा हूँ वेक्टर्स को ऐड कर दो तो एसेंशियली मैं क्या कह रहा हूँ? मुझे उनका रिजल्टेंट बताओ। Alright, so how do you find the resultant of the vectors? You have to take into account their direction. अब first two examples are very very simple. First two cases are really straightforward. अगर वो सेम डायरेक्शन में है, जैसे कि ये एक क्वांटिटी लिखी हुई है टू मीटर्स पर सेकेंड, यहाँ पे मैंने क्या लिखा हुआ है? ये टू मीटर्स पर सेकेंड पढ़ोगे इसको, आपको एम लिखा हुआ है, दिस इज मीटर्स, एस लिखा हुआ है, दिस इज सेकेंड्स। अभी यूनिट्स पे भी हम बात करेंगे ऑब्वियसली आगे चल के, बट आई एम जस्ट अज्यूमिंग कि मीटर्स पर सेकेंड सबको पता होगा यहाँ पे। अगर नहीं पता तो फिर भी मुझे बता दो, आई क्लियर इट अप, ठीक है। बट आई एम अज्यूमिंग कि you both have heard the units of velocity and speed before. तो ये मीटर है और ये सेकंड है और मैंने एस के ऊपर माइनस वन डाला हुआ है, तो ये मीटर्स पर सेकंड है। वैसे मैं इसको थोड़ा सा सिंपल ही कर दूं तो बेहतर है, जैसे ओ लेवल में बच्चे यूजली लिखते हैं मैं इसको वैसे ही लिख देता हूँ। What I will do over here is कि मैं इसको ऐसे लिख देता हूँ। I know कि ज़्यादातर बच्चे इसको ऐसे लिखते हैं, तो मैं इसको ऐसे करके लिख देता हूँ। थोड़ी सी मैं यहाँ पर करेक्शन कर लूँ नोट्स में, फिर आगे चलते हैं। ठीक है, अब बात कर लेते हैं ज़रा किस बात पे कि ये दो वेक्टर्स हैं, ये दोनों वेक्टर्स जो हैं by the way they are velocities, they are velocities. How do you recognise कि ये वेलोसिटीज हैं? इनके यूनिट से आपने रिकॉग्नाइज किया कि ये वेलोसिटी और ये वेक्टर हैं, वेलोसिटी इज अ वेक्टर। ये तो बात अभी हम पीछे जो है ना वो मैंने कहा कि यार ये याद करनी है, तो जब ये आप पहले पेज पे ये याद कर लोगे तो आपको एटलीस्ट इतना पता होगा कि अच्छा अब मैं वेलोसिटीज यहाँ पे ऐड करूँ, इनके यूनिट्स भी अभी हम आगे जाके देख लेंगे। ठीक है, तो भाई टू और सिक्स को कैसे ऐड करना है सेम डायरेक्शन में? बस ऐड करना है सिंपल। तो जो रिजल्टेंट वेलोसिटी है that is eight metres per second, और उसकी जो डायरेक्शन होगी वो भी टुवर्ड्स द राइट ही होगी, क्योंकि दोनों ही टुवर्ड्स द राइट जा रहे थे। Uh, if you were to think of it as an example, तो इसको ऐसे समझो कि एक रिवर है और उसमें ऐसे पानी फ्लो कर रहा है with speed of two metres per second, और उसमें एक बोट है जो ट्रेवल कर रही है with speed of six metres per second. तो अगर स्टिल वाटर में, रुके हुए पानी में, मतलब एक लेक के अंदर, एक पॉन्ड के अंदर बोट की स्पीड सिक्स होती है, तो एक टू मीटर्स पर सेकंड वाले रिवर के अंदर बोट की ओवरऑल स्पीड क्या हो जाएगी? एट हो जाएगी, क्योंकि वो जो पानी पीछे से आ रहा है वो भी तो बोट को पुश करेगा ना। और अगर अगेंस्ट जा रही होती तो फिर डिफरेंट केस होता, उसको भी हम देख लेते हैं। अब अगर वेक्टर्स हों ऑपोजिट डायरेक्शन में तो क्या करना पड़ेगा? ऑपोजिट डायरेक्शन के लिए भी बहुत आसान है, it's not that too complicated. एक वेक्टर है, अब यहाँ पे मैंने लिखा हुआ मीटर्स पर सेकंड स्क्वायर्ड। आप यूनिट से रिकॉग्नाइज कर सकते हैं, जिसने ये पहली दफा नहीं देखी क्वांटिटी, दे विल रिकॉग्नाइज कि what is this, it is actually acceleration. ठीक है, बट अगर नहीं भी रिकॉग्नाइज करते, डोंट वरी राइट नाउ।
Just think, just look at the numbers and their arrows, forget about the units even for now. तो 20 मीटर्स पर सेकंड स्क्वायर्ड और 27 को अब क्या करना है यहाँ पे, इनका रिजल्टेंट कैसे निकलेगा? ये भी बड़ा आसान है क्योंकि ऑपोजिट डायरेक्शन में है तो आप इनको सब्ट्रैक्ट कर दें। अब आप बोलेंगे बड़े में से छोटे को करें या छोटे में से बड़े को करें, आपकी मर्जी, टोटली आपके ऊपर है, इट्स अप टू यू। अब हो ये रहा है कि मैंने यहाँ पे आसान काम किया है, कॉमन सेंस यूज किया है, इसमें ज़्यादा मैंने कोई ओवर कॉम्प्लिकेशन नहीं है। मैं यहाँ पे यूजली ये बस सिखाता हूँ यार बेटा बड़े में से छोटे को माइनस कर दो, तो क्या आ गया, 27 माइनस 27 आ गया। और जो ओवरऑल डायरेक्शन है वो किस तरफ होगी, टुवर्ड्स द लेफ्ट या राइट? लेफ्ट होगी क्योंकि 27 ज़्यादा बड़ा था, सो दैट्स जस्ट इट। ये इसको ज़्यादा ओवर कॉम्प्लिकेट करने की ज़रूरत ही नहीं है, सिंपल, ठीक है। तो माइनस किया, 7 आ गया और आपने उसकी डायरेक्शन चूज कर ली, ओवरऑल लेफ्ट होगी, ठीक है। तो ऐसे समझ लो कि एक कार है और एक ट्रक है, वो एक दूसरे को पुश कर रहे हैं, एंड या समझ लो दो गाड़ियां हैं और दोनों एक दूसरे को पुश कर रही हैं, both with an acceleration of 20 and 27, और दोनों गाड़ियां हेड ऑन जो है वो एक दूसरे से टच हुई, उनके बोनट टच कर रहे हैं। तो जिस गाड़ी की एक्सेलरेशन ज़्यादा है वो ओवरऑल पहली वाली गाड़ी को टूवर्ड्स द लेफ्ट पुश कर देगी, मतलब एक गाड़ी पीछे जा रही होगी, दूसरी आगे जा रही होगी, और ओवरऑल जो मूव करेंगी वो दोनों मिलके उनकी ये एक्सेलरेशन बन रही होगी, ठीक है। Just trying to give you a general real life example कि असल में क्या हो रहा होगा। मतलब वैसे तो right now just looking at the numbers is enough, but still trying to give you an example कि अगर असल में हो रहा होता तो क्या हो रहा होता। एक गाड़ी ये रही, ये इसकी इस तरफ एक्सेलरेशन है 20 मीटर्स पर सेकंड स्क्वायर्ड की, और दूसरी गाड़ी जो है वो ये रही, उसकी इस डायरेक्शन में एक्सेलरेशन है 27 मीटर्स पर सेकंड स्क्वायर्ड, और ये दोनों एक दूसरे के साथ जो है वो टच हो चुकी हैं और दोनों एक दूसरे को पुश कर रही हैं। दोनों के ड्राइवर फुल जो है वो रेस दबा रहे हैं, उन्होंने प्रॉपर एक्सेलरेटर पे पैडल रखा हुआ है। तो जाहिर सी बात है जिसकी ज़्यादा एक्सेलरेशन है वो इसको पीछे ले जाएगी, तो ओवरऑल जो दोनों गाड़ियां हैं उनकी ये एक्सेलरेशन बनेगी towards the left. I hope that makes sense. तो ये तो बड़े आसान केसेस थे, ये तो किसी को भी याद रह जाएंगे। अब आ जाता है वो वाला केस जो तीसरा केस है आपका। अच्छा, अब इन्होंने आपके लिए कर दी थोड़ी सी आसानी। अब जो आपका तीसरा केस है, बस ये आपने समझ लिया तो आपको समझ लो ये वाला जो कॉन्सेप्ट है ये क्लियर हो जाएगा, इसके आगे आपको कुछ आगे करना ही नहीं है। तो अब इसके लिए थोड़ी सी वर्किंग ज़्यादा आपको नजर आ रही होगी, लेकिन इसको मैं step by step break down करता हूँ और बहुत आराम से आपको समझ में आ जाएगा। It will be very straightforward. In fact मैं इसको इरेज करके आपके सामने दोबारा करता हूँ ताकि आपको ज़्यादा अच्छे तरीके से समझ में आए, ठीक है। तो let me just erase all of this ताकि हम इसको कर सकें फ्रॉम स्क्रैच, ठीक है बेटा। तो अब स्टेप पढ़ो। पहला स्टेप क्या लिखा हुआ है? पहला स्टेप लिखा हुआ है जी।
पहला स्टेप पढ़ें, लिखा हुआ है चूज अ स्केल। अब यहाँ पे पहली बात तो आप ये समझ लें कि ये केस है क्या, when two vectors are non parallel. लेकिन नॉन पैरेलल में भी हमारे पास अब जो केस है वो और ज्यादा उन्होंने नैरो डाउन कर दिया है, उसमें भी उसको आसान कर दिया है कि उसको कर दिया पर, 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 परपेंडिकुलर वाले आपको करने आने चाहिए। अच्छा, लास्ट ईयर तक ऐसे नहीं था। लास्ट ईयर तक ये था कि एक वेक्टर अगर यूँ है तो दूसरा यूँ भी हो सकता है, ठीक है। अगर एक वेक्टर यूँ है तो दूसरा ऐसे भी हो सकता है, राइट। और अगर एक वेक्टर यूँ है तो दूसरा ऐसे भी हो सकता है, मतलब किसी भी तरह कोई भी डायरेक्शन हो सकती है दोनों की रैंडम, ये एक यूँ है और एक यूँ है, एक यूँ है और एक यूँ है, कुछ भी हो सकता था। But now they have just narrowed it down to perpendicular, which means कि अगर एक हॉरिजॉन्टल है तो दूसरा वर्टिकल होगा, या एक वर्टिकल है और मतलब दूस-, एक ऐसे है तो दूसरा ऐसे होगा, या ऐसे और ऐसे, मतलब बस ये वाला केस अब आपको समझना है। So essentially it just narrows it down to a very straightforward right angle triangle and nothing else. इसमें आपको कुछ ओवर कॉम्प्लिकेट करना ही नहीं है, बड़ा ही आसान है। तो ये एक ही एग्जाम्पल आप करोगे तो आपका बस समझ लो सारी तैयारी होगी। पास पेपर में आपको जो इसके एग्जाम्पल मिलेंगे वो मुश्किल वाले भी मिलेंगे, नॉन परपेंडिकुलर वाले भी मिलेंगे, बट वो अब आपको करने ही नहीं है, आपके सिलेबस से ही निकाल दिया उन्होंने। तो क्या करना है इसको आज समझते हैं, ये हमारी क्लास की लास्ट चीज़ होगी और होपफुली ये एक वाहिद कॉम्प्लिकेटेड चीज़ है जो हम पढ़ेंगे, इससे आपको टीचिंग का आइडिया भी हो जाएगा कि मुझे सर की बात समझ में आ रही है या नहीं। आई विल रिकमेंड कि इसको ज़रा साथ साथ करना, ठीक है, साथ साथ एज इन अगर आपको पेंसिल और स्केल है तो ले आओ, and will do this in the next five minutes and that will be the end of the lecture, ठीक है। तो मैं बस थर्टी से फोर्टी सेकंड्स वेट कर रहा हूँ कि आप पेंसिल और स्केल ले आओ, and that is all you will need here. और प्रॉब्ली प्रोट्रैक्टर भी मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है, और एक ब्लैंक पीस ऑफ पेपर चाहिए आपको,
Sir, I already have it.
ठीक है। बस मैं फिर स्टार्ट कर रहा हूँ, ठीक है। चलो अब करना क्या है, स्केल चूज करना है। यार बात ये है सारी कि मैंने अपने पेपर पे कुछ लाइंस बनानी है, लेकिन मैं अब इस वेक्टर को, वेक्टर को एरो से रिप्रेजेंट करते हैं, अब तक ये बात तो आपने देख ही ली है, और एरो की डायरेक्शन और एरो का जो साइज है वो उस वेक्टर का डायरेक्शन और साइज बता रहा होता है। एरो जिस डायरेक्शन में है वो मेरे वेक्टर की डायरेक्शन है, और एरो कितना लंबा या कितना छोटा है वो मुझे वेक्टर के साइज का आइडिया दे रहा है। So I want to draw two vectors to the scale. To the scale मतलब कि वो उनकी एक्चुअल क्वांटिटी को रिप्रेजेंट करे। अब देखो ना, वेक्टर की क्वांटिटी तो कुछ भी हो सकती है, वेक्टर की क्वांटिटी क्या हो सकती है, अभी लिखा हुआ है ट्वेंटी, तो आप कहते हो यार अच्छा ट्वेंटी सेंटीमीटर की लाइन बना लेते हैं। What you will find out is कि आपके जो पेपर है उस पर तो जगह ही नहीं ट्वेंटी सेंटीमीटर की, अब आप किधर जाओगे? तो अब आप चार्ट पेपर तो लेकर नहीं आओगे, क्योंकि एग्जाम में तो आपको कोई चार्ट पेपर नहीं देगा, आपका वही ए फोर साइज का नॉर्मल पेपर होगा, उस पर आपको सॉल्व करना है जो जगह दी हुई है। तो ये ट्वेंटी के बजाय टू थाउजेंड भी हो सकता था। तो अब आप क्या करेंगे, आपने एक स्केल चूज करना है सेंसिबल सा, जिसमें यूजुअली आपने ये डिसाइड करना होता है कि यार वन सेंटीमीटर।
is to what, बस ये बात डिसाइड करनी है। एक सेंटीमीटर की जो बॉक्स का जो एक सेंटीमीटर होगा आपकी लाइन का, वो एक्चुअल में वेक्टर का क्या साइज रिप्रेजेंट कर रहा होगा। अब इस केस में बाय द वे जो हमारा वेक्टर जो दो बने हुए हैं जिनको हम आपस में ऐड करें वो फोर्सेस हैं। It happens to be forces but they could be velocities और एक्सेलरेशंस एज वेल, ठीक है, डिस्प्लेसमेंट भी हो सकती है। अभी इस केस में हम ये बेसिकली सोच रहे हैं बैठ के कि यार 1 centimetre is to how many newtons, तो मैं कितनी सेंसिबली लंबी लाइन बना सकता हूँ जो कि 20 सेंटीमीटर और 15, सॉरी 20 न्यूटन और 15 न्यूटन की क्वांटिटी को इजीली रिप्रेजेंट कर सके। तो मेरे जहन में जो बड़ा एक आसान सा हल यहाँ पे आ रहा है वो आ रहा है वन इज टू टू का भी आ रहा है, वन इज टू टू का आ रहा है। इसका मतलब ये होगा कि जब मैं 20 सेंटीमीटर्स को ड्रॉ करूंगा, 20 न्यूटन को ड्रॉ करूंगा, तो मुझे 10 सेंटीमीटर की लाइन बनानी पड़ेगी और 10 सेंटीमीटर प्रॉब्ली मुझे कॉपी पर जगह मिल जाएगी, बट आई स्टिल फील कि वो काफी शायद लंबा हो जाए। नहीं, 10 सेंटीमीटर की आराम से जगह बन जाएगी ना। अपना रूलर देख के बताओ, I have a ruler over here. 10 centimetre, 10 centimetre might still take a bit too much space, हो सकता है कि जगह ना बन पाए, लेकिन but 10 centimetre is not that bad as well, A four page पे आराम से फिट हो जाएगा, ठीक है। और 15 सेंटीमीटर के, 15 न्यूटन का अगर मैं बनाता हूँ तो मुझे पता है कि 7.5 सेंटीमीटर की लाइन बनानी पड़ेगी। So one option is this, but ये एक वाहिद ऑप्शन नहीं है, आप कोई भी और सेंसिबल स्केल चूज कर सकते हो। For example I could have chosen one is to five as well, ये भी तो एक ऑप्शन था वन इज टू फाइव वाला। अब इसके अंदर थोड़ा सा प्रॉब्लम बन सकता है, मतलब देखने में तो ये बहुत अच्छा लग रहा है, बट अगर आप इसको रिकग्नाइज करो तो थोड़ा सा प्रॉब्लम आएगा। प्रॉब्लम ये आएगा कि ट्रायंगल बन तो जाए, आपके पास जो शेप बनेगी वो बन जाएगी, लेकिन उसमें लाइनें बड़ी छोटी-छोटी होंगी। मतलब इसके लिए आप बनाएंगे अब 4 सेंटीमीटर की लाइन, है ना, और इसके लिए आप बनाएंगे 3 सेंटीमीटर की लाइन। आई फील लाइक कि 3 सेंटीमीटर और 4 centimetre will be just too small, मतलब बन तो जाएगा, काम तो हो जाएगा, बट इतना मजा नहीं आएगा। तो वैसे मेरा जो यहाँ पे ख्याल है, like in my opinion, you can have your own opinion, मतलब इस ये कोई ऐसी चीज नहीं है which is set in stone, but just choosing a sensible scale is the main goal. I feel like यहाँ पे बेस्ट ये है कि भाई वन इज टू फोर कर लो, वन इज टू फोर का स्केल जो है वो I think would be fine. So हम अभी इससे प्रोसीड करते हैं, बट मैंने आपको बता दिया कि this is just up to you, it's not something के अगर तो एग्जाम में लिख के दे दिया कि भाई ये स्केल है तो चलो फिर तो आपको सबको एक ही स्केल से बनाना है, बट अगर आपको चॉइस मतलब आपके ओपन है तो आप अपनी मर्जी का सेंसिबल स्केल चूज करो जो कि पेपर पे अच्छा सा एक अच्छे साइज का डायग्राम बन जाए, ठीक है। अब आ जाते हैं, बात करते हैं कि इसका मतलब ये हुआ कि मुझे ट्वेंटी सेंटीमीटर, 20 न्यूटन वाला जो वेक्टर है वो कितने सेंटीमीटर का बनाना पड़ेगा, 5 सेंटीमीटर का, if I am not wrong.
हाँ, और ये वाला जो बनाना पड़ेगा 15 वाला, इसके लिए एक बड़ी बेसिक सी कैलकुलेशन है। आप सिंपली बस 15 अपॉन, अ, 4 कर दो। 15 अपॉन 4 क्या होता है? 3 पॉइंट समथिंग। मेरे पास कैलकुलेटर नहीं पड़ा, मैं मोबाइल से निकाल लेता हूँ अभी। 15 डिवाइड बाय 4 किया तो 3.75 आता है। अच्छा, अब इसमें थोड़ी ओवर कॉम्प्लिकेशन आ गई, तो I would say let's go back to one is to two. One is to two is best because वो पेपर पे फिट भी आ रहा था और हमने ये डिसाइड कर लिया कि यार वो बेस्ट हमें उसमें ना हमें ओवर कोई फजूल की कैलकुलेशन करनी पड़ेगी और ना ही कोई ऐसा काम करना पड़ेगा कि भाई डेसिमल्स में आपके पास आ रहा है और ना ही बहुत छोटा ना बहुत बड़ा डायग्राम, अच्छा डायग्राम बनेगा। तो क्या करते हैं जी, अब इसके लिए आपको लाइन बनानी पड़ेगी कितनी, 10 सेंटीमीटर की, और इसके लिए आपको लाइन बनानी पड़ेगी 7.5 सेंटीमीटर की। तो पहला काम क्या हुआ, choose your scale, step 1 complete हो गया। We have chosen our scale, we know कि we can draw easily these lines on our paper, on a blank paper, and it will be easily use less than half a page. Draw both vectors head to tail. अब ये बात को समझ लो कि भाई ये क्या हो रहा है। ये है main point. You get this point and you are done with the question. Head to tail का मतलब क्या है, मैं पहले विजुअली बता देता हूँ। हेड टू टेल का मतलब ये है बेटा, ये जो दोनों वेक्टर्स है ना, इनको आपने एक के हेड दूसरे की टेल पे ज्वाइन करना है। दोबारा से बता रहा हूँ, एक का हेड दूसरे की टेल में घुसाना है और कुछ भी नहीं करना। देखो, इसको यहाँ ले जाता हूँ और इसको यहाँ ले जाता हूँ, इस तरह इनको बनाना है और टू द स्केल बनाना है। स्केल तो पहले ही चूज कर लिया और ऐसे इनको रख के बनाना है। This is not too complicated, right? It's very straightforward. ऐसे इनको बना सकते हैं हम लोग बड़े आराम से, लेकिन हमें बनाना है टू द स्केल। अच्छा, ये, ये भी एक ऑप्शन था, और ऐसे भी तो कर सकता था कि मैं इसको यहाँ पे रख लेता और दूसरे वाले को उसके आगे रख लेता। That, that is also okay, दोनों तरीके सही हैं, समझ रहे हो? या तो इसको इसके आगे रख लो, राइट, या इस वाले को इसके आगे रख लो, दोनों तरीके ठीक हैं। But what would be wrong, गलत क्या होगा? गलत ये होगा, ये गलत होगा। ये तो मैंने इनकी टेल्स ज्वाइन कर दी ना, टेल्स थोड़ी ज्वाइन करनी थी, ये तो गलत हो गया ना बेटा। तो सही का तरीका क्या बताया आपको, हेड टू टेल, एक की टेल दूसरे के हेड से ज्वाइन हुई हुई होगी, and they will be drawn in the directions that were given to you and according to the scale that you have chosen. अब मेरा यहाँ पे स्केल क्या है, मेरे बॉक्सेस, मेरे स्क्रीन के ऊपर आपने देखना है कि वन सर का 1 सेंटीमीटर क्या है, एक बॉक्स ऑन द स्क्रीन। आपका 1 centimetre, obviously you have your ruler, so you will draw it according to your ruler. मैं बनाने लगा हूँ 10 सेंटीमीटर की लाइन इसके लिए, 10 सेंटीमीटर की हॉरिजॉन्टल लाइन मुझे बनानी है और उसकी डायरेक्शन भी इसमें मार्क करनी है। So what I will do is 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। देखो चेक करो, मैंने सही नंबर ऑफ बॉक्सेस बनाए, काउंट करके देखो सही बनाए।
Are these 10? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Yes, sir, they are.
अब इस पर मैंने क्या करना होता है, हमेशा इसको लेबल करना होता है। Don't just draw the random line and move on. अभी यहाँ पे बात ऐसे नहीं खत्म करनी है आपने, यहाँ पे लिखो 20 न्यूटन, ब्रैकेट में लिखो कि मैंने ये 10 सेंटीमीटर की लाइन बनाई है। यहाँ पर प्यारा सा एरो बनाओ जैसे मैंने अभी बनाया है, ठीक है, ताकि आपको सब पता हो, क्योंकि अगर करके आगे आगे चलने की कोशिश करोगे तो पीछे लिखना भूल जाओगे। तो जैसी लाइन बना ली उसके ऊपर लिख दो कि ये क्या है और किस तरह है। उसके बाद मैंने इसके आगे से जो दूसरी लाइन बनानी है वो कहाँ बनानी है, यहाँ से बनानी है या यहाँ से बनानी है, बताओ जोया, यहाँ से या यहाँ से, कहाँ से बनाऊंगा?
Sir, from the right.
From the right, उसके हेड से, बिल्कुल। और यूं बनाऊंगा या यूं बनाऊंगा, मतलब दोनों का हेड आपस में ज्वाइन करूं या उनकी हेड और टेल आपस में ज्वाइन हो?
Head and tail.
Head and tail. तो मैंने क्या बनाना है, अब 7.5 सेंटीमीटर्स के लिए लाइन बनानी है। 1 2 3 4 5 6 7, 7 एंड हाफ। सही बन गई है? यस, बिल्कुल सही बन गई। अब इस पे क्या करना है, यहाँ पे ये बनाया, ये लिख दिया मैंने, ओके हो गया। अब तीसरा काम क्या है, ला स्टेप 3 पढ़ो। Draw the missing side of the triangle. Triangle की स्पेलिंग गलत लिखी हुई, मैं आपके लिए ठीक कर देता हूँ। Draw the missing side of the triangle, और उसको बनाना कहाँ पे, अब ये जो हाईलाइटेड पार्ट है ना, ये की है। ऊपर भी मैंने हेड टू टेल को हाईलाइट किया था, अब जरा चेक करो, वो जो आप पढ़ रहे हो उसको जरा पढ़ो क्या लिखा हुआ है। From the tail of the first vector, first vector इनमें से कौन सा है जो मैंने पहले बनाया था, ये पहले बनाया था ना, इसकी टेल किधर है, ये रही टेल। इसकी टेल से लास्ट वेक्टर या सेकंड वाला जो वेक्टर है उसके हेड तक, मतलब इसके हेड तक, यहां से यहां मैंने ये लाइन बनानी है। कैसे बनानी है, यूं बनानी है। अच्छा होता क्या है यहाँ पे, सबसे बड़ी गड़बड़ क्या होती है, यही सबसे मुश्किल लगता है बच्चों का पार्ट। वो बना देते हैं और फिर दे विल फॉरगेट कि ये यूं है या यूं है। सो क्या है, tail of the first to head of the second, tail of the first to head of the second, got it? तो क्या होगा, यूं बनेगा। आ जाओ इसको बनाया और खत्म करें कहानी। यहां से लिया स्ट्रेट लाइन, ये ज्वाइन कर दिया, ओके हो गया, ये हो गया। और इसमें मैंने एरोज बना देने, इस पे मैं डबल एरो बनाऊंगा। डबल एरो का मतलब है कि ये मेरा रिजल्टेंट है, अब रिजल्टेंट का क्या मैग्नीट्यूड है, यही तो फिगर आउट करना था कि 20 और 15 को ऐड करेंगे इन डायरेक्शंस में तो क्या आंसर आएगा, तो यही तो फिगर आउट करना था। उसके लिए आपने स्टेप 4 को पढ़ना है। स्टेप 4 में क्या लिखा हुआ है, measure the length of this side. करो मेजर, आपने बना ली तो जल्दी से मेजर करके बताओ। पता नहीं मेरा कैलकुलेटर कहाँ चला गया, but still if you have your ruler तो मुझे मेजर करके बताओ कि सर मैंने कितने लेंथ की बनाई है side. I can't seem to find my scientific calculator. Did anyone draw the line? क्या हुआ बच्चों, मेरा वेट तो नहीं कर रहे कि मैं आंसर बताऊंगा? Fatima saying minus 12.5, maybe हो सकता है यही आ रही हो, ठीक है, सही आ रही है, बिल्कुल ठीक आ रही है, 12.5 सेंटीमीटर। मेरा भी यही आंसर आ रहा है बच्चों। तो भाई मेरे पास जो लाइन की लेंथ आ रही है वो क्या आ रही है, 12.5 सेंटीमीटर। अब मुझे ये चेक करना था कि मैंने स्केल क्या चूज किया था बेटा, one is to two, one centimetre represents 2 newton. तो 12.5 सेंटीमीटर मींस कि ये कितने न्यूटन की अस-, असल में इसकी वेक्टर की सा-, साइज क्या है इसका न्यूटन में, 25 न्यूटन। वुड यू अग्री? क्या मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ? अग्री करते हो? ये बात क्लियर हो रही है दोनों? मुझे बता दो, थम्स अप दे दो अगर ओके है तो। यस, गुड। अब आखिरी स्टेप एक और भी है। वेक्टर में हमने बात पढ़ी थी कि वेक्टर्स वो क्वांटिटीज होती हैं जिनका मैग्नीट्यूड भी होता है, जो कि आपने निकाल लिया, लेकिन डायरेक्शन भी तो होती है। तो डायरेक्शन कैसे बताते हैं वेक्टर्स की? यूजुअली उसका या तो आप ये वाला एंगल बता दो फ्रॉम द वर्टिकल, अगर ये वाला एंगल मेजर करोगे तो बोलोगे फ्रॉम द वर्टिकल, या अगर ये वाला मेजर करोगे तो बोल दोगे फ्रॉम द हॉरिजॉन्टल। तो अभी हम क्या करते हैं, हम ये वाला एंगल मेजर कर लेते हैं।
ये एंगल मेजर कर लेते हैं, इस एंगल को थीटा बोल देते हैं और ये एंगल मेजर कर लेते हैं। एक ज़रा क्विक सा जल्दी से मुझे प्रोटेक्टर, प्रोटेक्टर है तो रख के बताओ। वैसे तो मेरे पास भी यहाँ पे एक जुगाड़ू सा कैलकुलेटर है, इसको जल्दी से चेक कर लेते हैं। मेरे पास इसका एंगल जो है वो आप देखो, आप अपना भी चेक करो फिर मुझे भी बताओ क्या आ रहा है। मेरे पास आ रहा है, मेरे पास 40 डिग्रीज आ रहा है। अब मुझे नहीं पता ये सही है या गलत। मेरे पास आ रहा है 40 डिग्रीज, आपके पास क्या आ रहा है बेटा? अब ये स्केल डायग्राम की बात ही होती है कि आपने एक दूसरे का आंसर लिखना ही नहीं होता, आपने अपना आंसर लिखना होता है। एग्जामिनर आपकी डायग्राम चेक करेगा, आपका आंसर चेक करेगा। तो थोड़ा बहुत एक दो डिग्रीज का अगर फर्क आता है या एक दो, अ, point one, point two, point three centimetre का फर्क आता है तो it does not matter, you will write your own answer only. ठीक है, आप कभी भी ये नहीं कोशिश करोगे कि मैं सही आंसर इस तरह लिख दूं कि किसी और का लिख, देख के लिख दूं, नहीं, आपने हमेशा अपना ही आंसर लिखना है। और वो अगर आपके डायग्राम के मुताबिक एग्री कर रहा होगा तो the examiner will give you marks, because इसमें एक्चुअल में क्या होता है, एग्जाम के अंदर इस तरह के क्वेश्चन की रेंज होती है। तो वो बोलेंगे अच्छा वो आपसे असल आंसर 25 है, they will accept 25 point, they will ex-, ex-, uh, accept any answer between 24.8 to 25.2 for example. मतलब एक रेंज होगी उनके पास कि आपने अगर छोटी मोटी point one point two centimetre की गलती कर भी दी है तो वो फिर भी सही कंसिडर करेंगे उस डायग्राम को। ठीक है, इसी तरह एंगल जो है वो 39 भी एक्सेप्ट कर लेंगे, 41 भी एक्सेप्ट कर लेंगे as an answer. All clear so far? Any questions? कोई चीज़ जो अनक्लियर हो तो मुझे बता दो, अगर क्लियर है तो thumbs up
All clear, sir. So I had a question.
बोलो।
Uh, when will we be able to cover the syllabus?
Syllabus हमारा मार्च में पूरा हो जाता है। <clears throat>
मार्च के अंदर। फिर इसके बाद हम पास प्रैक्टिस करेंगे।
बहुत पास पेपर्स प्रैक्टिस करेंगे बिल्कुल, और हर चैप्टर के साथ साथ वैसे भी करेंगे। After completion of every chapter we will do 5 to 10 questions of every paper, every chapter, uh, maybe sometimes more अगर वो चैप्टर ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है। And then in the end we will do lots of yearly past paper practice as well.
और सर हम, अ, एक सेक्शन पर मंथ खत्म कर लेंगे या फिर हमें टाइम लगेगा पर सेक्शन?
एक सेशन वन, वन आवर का होगा, यही पूछ रहे हो ना?
तो सर सेक्शन जैसे जो हमारा कोर्स के चंक्स हैं, 1 मंथ लगेगा हमें कवर करने में या फिर है ना ज़्यादा टाइम लगेगा?
हाँ हाँ। Uh, some sections are longer than others. For example, waves is small, thermal is small. Thermal वाला सेक्शन जो है इनके ये विद इन 1 मंथ हो जाएंगे, इनको एक एक महीना लगेगा रफली। ये जो पहला सेक्शन है this is one of the longest, it takes more time, usually 2 months और मे बी मोर। इलेक्ट्रिसिटी वाला और मैग्नेटिज्म वाला जो सेक्शन है वो लंबा है, उसमें ज़्यादा टाइम लगता है। न्यूक्लियर वाला जल्दी हो जाता है, मे बी 2 वीक से 3 वीक्स के अंदर हो जाता है। स्पेस वाला भी three, three to four, three weeks लेगा most probably. So it varies because every section is, uh, different. Some, uh, some are long and some are very short.
Okay sir. And one last question, how many classes will you take per week?
I will take, uh, अभी मेरा प्लान है कि आई विल टेक डेढ़ घंटे की 2 classes per week. That's what the plan is, which means कि 3 hours per week. It could be डेढ़ घंटे की 2 क्लासेस और it could also be 1 hour की 3 क्लासेस। ये अभी डिसाइड नहीं किया मैंने, but it depends on my schedule. Uh, ये मैं थोड़ा सा फाइनलाइज करके फिर बता दूंगा। ये चीज़ें ईद तक फाइनल हो जाएंगी, विच मीन्स कि इस वीक के अंदर अंदर मैं फाइनल कर लूँगा ये बातें। टाइमिंग्स भी मैं फाइनल जो है वो बता दूंगा।
Okay sir.
एनीथिंग एल्स? जो समझाया वो समझ में आ गया?
Yes sir, understood everything.
चलें, so I end the class here, ठीक है? And then you can just send me a message on DM के सर मैंने आपके साथ क्लासेस कंफर्म लेनी है and we can proceed with the rest of the procedure and everything, ठीक है? तो फिर मैं उसका आपको बाकी डिटेल्स भी उसमें मैसेज कर दूंगा एंड फिर बाकी जो क्लासेस की शेड्यूल और वो सब चीज़ें होंगी वो फिर ग्रुप पे डिस्कस होंगी, ठीक है? बट अपनी कंफर्मेशन आप मुझे डीएम पे दे देना, ऑलराइट?
Okay sir.
चलें, सी यू देन, इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास जब हमारी होगी तो I hopefully I see you there. अल्लाह हाफिज़ फॉर नाउ, थैंक यू।